हेलो गाइज मैं इस LED वाल्फ को खोल के दिखाने वाला हूं कि इसके अंदर क्या-क्या रहता है क्या-क्या पार्ट्स है चलिए तब खोलते हैं तब इस LED वाल्फ को मैं इस LED एलो गाइज मैं इस LED वाल्फ को खोल के दिखाने वाला हूं जो प्राम्टेंड में किया-क्या है इसका पेटका सब का दायमेट्रिक्स कुछ निकाल के दिखाने वाला हूं कि यह क्या-क्या रहा है है इसका अंदर चलिए तब इसको खोलते हैं तो सबसे पहले मैं बोलना चाहूंगा कि LED बाल्फ का यह जो पोर्शन है जो उसको बना है उसको कहते हैं जब चया बॉड़ी पार्ट हो गया कि यह जो फार्ट है यह डिफ्यूजर है जो ज़्यादा थार्मो सेटिंग प्लास्टिक से बना है एकदम लचीला है सॉप्ट देख सकते हैं सोफ्ट है दबा सकते हैं आप इसको कुछ इस तरह से यह LED सेट किट है किट भी बोल सकते हैं इसको LED किट यह जो छोटा-छोटा है इसको हम लोग SMD बोलते हैं SMD ओके यह जो छोटा-छोटा है जो जिससे बाती मतलब रॉस्णी आती है उसको जिससे रॉस्णी आती है यह SMD है ठीक है चलिए इसको खोल के देखते हैं तो तो देखिए यह खुल यह यह खुल जाने के बाद कुछ इस तरह से दिखता है कुछी इस तरह से इसका अंदर में एक तो सर्कृट लगा हुआ है इसका अंदर में एक तो सर्कृट लगा हुआ है ठीक है चलिए हमना इसको निकाल के दिखाता हूं अपना क्या हुआ हुआ हमना इसकाल की तो सर्कृट लगा हुआ हुआ में एक तो यह को यह खुआ है इसको तोड़ दिया मैं अब सेर्कृट निकल गया बाहर में बाहर के तरफ सेर्कृट है यह रहा है सेर्कृट इस सेर्कृट में यह जो है यह केपासिटर है और यह टान्सफर्मर है यह टान्सफर्मर है अर यह बाला भी छोटा केपासिटर है यह तो टान्सफर्मर मैं ने बताई दिया आपको और इवाला जो है आपको दिखराए लार रंग का यह पी एफ है यह पी एफे ला रंका यह वाला जो है यह वाला एमो भी है एमो भी का फुल फॉम आपका हो जारा है मेटाल ओक्साइड भैसी टोर ठीक है अर यह जो है काला रंका दिख रहे आपको यह काला वाला है आपका है कि ढम कोयल अंचर लगाता है इसका अब देख सकते हैं इसका कालर से इसका भैलू निकाल सकते हैं और पिछे के तरफ अरथ N था इसलिए ही इसका यहाँ पर आप देख सकते हैं वारंटी है इसलिए यहाँ पर ic लगा हुआ है ic मतलब integrated circuit लगा हुआ है यहाँ अगर यह guarantee नहीं रहता है इसमें guarantee अगर नहीं रहेगा तो ic circuit नहीं देगा यह ब्लैंक रहेगा और यह वाला जो है काला रंग का अगर जो दिख रहा है आपको यह वाला को ब्रीज बोलते हैं ठीक है कोई भी अगर confusion है अगर कुछ भी अगर आप सब को जानना है बाद मैंने अगर कुछ गलत बोला है आप अगर मुझे बताना चाहते हैं तो प्लीज कॉमेंट में बताएए